नमस्कार, आप सब देख रहे हैं NBTV Live News, मैं पंकज चौहान। हर साल की तरह इस साल भी tipu sultan की जयंती विवादों से घिरी रहने वाली है, क्योंकि इस नाम का जिक्र आते ही सभी के मन में अलग-अलग धारणाएं उत्पन्न होने लगती हैं। कुछ लोग इसे स्वतंत्रता सेनानी, एक और बहुत बड़ा तबका इसे हिंदू विरोधी और अंग्रेजों का जासूस भी कहता है। आज हम आपको बताएंगे tipu sultan के बारे में कुछ रोचक जानकारियाँ। उसके बाद आप ही फैसला कीजिएगा कि ये गलत है या सही। 20 नवंबर 1750 में कर्नाटक के देवनाहल्ली में जन्मे tipu का पूरा नाम सुल्तान फ़तेह अली खान साहब था। उसके पिता का नाम हैदर अली और मां का नाम फ़खरुनिसा था। उसके पिता मैसूर साम्राज्य के एक सैनिक थे, लेकिन अपनी ताकत के बल पर वो 1761 में मैसूर के शासक बने। 19वीं सदी में ब्रिटिश सरकार के एक अधिकारी और लेखक विलियम लोगान ने अपनी किताब मालाबार मैनुअल में लिखा है कि tipu sultan ने किस प्रकार अपने 30,000 सैनिकों के दल के साथ कालीकट में तबाही मचाई थी। tipu sultan हाथी पर सवार था और उसके पीछे उसकी विशाल सेना चल रही थी। पुरुषों और महिलाओं को सरेआम फांसी दी गई, उनके बच्चों को भी उन्हीं के साथ फांसी पर लटकाया गया। सारे इतिहास को खंगालने से साफ पता चलता है कि tipu एक इस्लामिक शासक था, जिसकी तलवार पर ही लिखा था कि मालिक मेरी सहायता कर कि मैं काफिरों का सफाया कर दूं। कुर्ग के 80,000 लोगों को या तो मार डाला या उन्हें ज़बरदस्ती मुसलमान बना दिया गया। tipu पर ब्राह्मणों को फांसी देने का आरोप भी लगाया गया है। हमारी जानकारी के मुताबिक tipu ने 700 मेलकोट अयंगार ब्राह्मणों को फांसी पर चढ़ाया था। लेखक सतीश पेडनेकर ने लिखा, ईसाई नेता अल्बान मेनेजेस ने कहा कि tipu ने 1784 में मंगलोर के मिलीग्रेस चर्च को तहस-नहस कर दिया था। tipu ने अंग्रेज़ों के लिए जासूसी के शक में 60,000 कैथोलिकों को बंदी भी बना लिया था और उन्हें मैसूर तक पैदल चलने के लिए मजबूर किया था, जिस वजह से 4,000 कैथोलिकों की मौत हो गई थी। इस लेख में कहा गया वह दक्षिण का औरंगजेब था। उसने हिंदू और ईसाइयों आदि गैर मुस्लिमों पर बेहद जुल्म ढाए, लाखों लोगों का जबरन धर्म परिवर्तन किया, हजारों मंदिर तोड़े, उसने चर्च को भी नहीं बख्शा। आरोप तो यहाँ तक लग रहे हैं कि जिस tipu को देशभक्त और स्वतंत्रता सेनानी कहा जा रहा है वह असल में deshdrohi था, जिसने कई विदेशियों को भारत पर हमला करने के लिए न्योता दिया था। इतिहास में भी ये लिखा है कि tipu sultan ने अंग्रेजों से 4 युद्ध करे थे। शायद उसने किए भी हों, पर क्या ये कहना सच नहीं होगा कि उसका युद्ध करने का कारण उसका डर हो, क्योंकि अंग्रेजों के समय पर tipu sultan ने बेहद ही क्रूर तरीके से हजारों लाखों गैर मुस्लिमों का नरसंहार किया था। क्योंकि अब अंग्रेजों का वर्चस्व बढ़ रहा था, इसलिए उसने अपनी सत्ता को बचाने के लिए अंग्रेजों के खिलाफ विद्रोह किया हो। 4 मई 1799 को 48 वर्ष की आयु में कर्नाटक के श्रीरंगपटना में tipu sultan की बहुत धूर्तता से अंग्रेजों द्वारा हत्या कर दी गई। क्या वो सभी को समान लेकर चलने वाला शासक था या सिर्फ मुस्लिम हितैषी था?
tipu sultan के बारे में आपकी क्या राय है, आप हमें कमेंट करके ज़रूर बता सकते हैं। अगर आपको ये हमारी वीडियो अच्छी लगी है तो आप इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब कीजिए और ऐसी ही नई-नई खबरों के लिए हमारे साथ बने रहिए और देखते रहिए NBTV live news.